पहले वनडे के लिए भारत की टीम पक्की। टीम से बाहर हुए चार चार खिलाड़ी, खतरनाक खिलाड़ी की हुई वापसी। टीम इंडिया ने साउथ अफ्रीका से T20 series को बराबर करा ली, लेकिन अभी वनडे सीरीज बाकी है। अब सूर्य कुमार यादव नहीं बल्कि केएल राहुल कप्तानी की जिम्मेदारी संभालेंगे। सूर्य कुमार यादव को इस बार वनडे टीम में जगह नहीं दी गई है। इस बीच नए कप्तान के लिए सबसे बड़ा सवाल यही होगा कि वे किस प्लेइंग 11 के साथ मैदान में उतरें। वैसे भी इसके बाद टेस्ट सीरीज भी है, इसलिए बड़े खिलाड़ियों को वनडे से रेस्ट दिया गया है, वहीं युवा और नए प्लेयर्स को वनडे में मौका दिया गया है। ऐसे में राहुल के लिए यह तय कर पाना कि प्लेइंग 11 क्या हो, आसान नहीं होने वाला। बीसीसीआई की ओर से वनडे सीरीज के लिए जो टीम चुनी गई है, उसमें माना जा रहा है कि ऋतुराज गायकवाड़ और साई सुदर्शन ओपनिंग करते हुए दिखाई दें। वनडे में न तो यशस्वी जायसवाल हैं और न ही शुभमन गिल। रिंकू ने T20 series के सारे मैच खेले हैं, ऐसे में हो सकता है कि उन्हें रेस्ट दी जाए। ऑलराउंडर के तौर पर टीम के पास दो विकल्प हैं, अक्षर पटेल और वॉशिंगटन सुंदर। दोनों खिलाड़ियों ने T20 नहीं खेला है, इसलिए दावा मजबूत है। लेकिन आखिरी वक्त में कप्तान केएल राहुल क्या फैसला करते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। वनडे टीम में रविंद्र जडेजा को जगह नहीं मिली है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहले वनडे में टीम इंडिया की संभावित playing 11: Ruturaj Gaikwad, Sai Sudharsan, Shreyas Iyer, KL Rahul, Sanju Samson, Rajat Patidar, Axar Patel, Yuzvendra Chahal, Mukesh Kumar, Avesh Khan, Arshdeep Singh.